हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे। बच्चे, आज हम पढ़ेंगे क्या? राइम, वो भी इंग्लिश की Bits Of Paper. यहाँ पे एक बच्चा दिख रहा है ना आपको? वो बच्चा क्या कर रहा है? वो नीचे जमीन से पेपर उठा रहा है। क्या कर रहा है बेटा? पेपर उठा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना। साथ साथ बोलेंगे, Bits Of Paper, bits of paper lying on the floor, lying on the floor, make the place untidy, make the place untidy, pick them up, pick them up. तो हमने अभी तक रीड कर लिया। अब हम क्या करेंगे बेटा? अब हम इसको समझेंगे कि बोला क्या गया है। Bits Of Paper, bits of paper. Bits of paper का मतलब बेटा यह है कि पेपर के छोटे छोटे पीसेस जो है वो कहाँ पड़े हैं? फ्लोर पर। Bits Of Paper, पेपर के टुकड़े, ठीक है, पेपर के टुकड़े। Lying on the floor, lying on the floor मतलब लाइंग मतलब पड़े हुए हैं कहाँ पर? फ्लोर पर, जमीन पर। Make the place untidy, make the place untidy. तो प्लेस मतलब जो जगह है, जो रूम है, ठीक है, वो क्या है? अनटाइडी हो गया है। तो क्या है? बेकार, बिखरा हुआ लग रहा है, गंदा लग रहा है, ठीक है। गंदा कर दिया है किसने? Bits Of Paper ने, जो जमीन पे पड़े हुए हैं। Pick them up, pick them up. तो पिक का मतलब क्या है? इनको उठाओ, इनको उठाओ। पिक दैम अप, इनको उठाओ। दैम मतलब इनको और पिक मतलब उठाना, ठीक है, ऊपर उठाना। तो समझ में आ गया ना मतलब? चलिए तो अब इसको रीड करते हैं एक बार अच्छे से, फिर से आप मेरे साथ बोलेंगे। Bits of paper, bits of paper lying on the floor, lying on the floor, make the place untidy, make the place untidy, pick them up, pick them up. चलिए बच्चा, इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो, राइम अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.